तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ब्रेड से एक ऐसी नाश्ते की recipe शेयर करूँगी जिसे आपको बनाने में भी झंझट नहीं होगा और फटाफट से बनके तैयार हो जाएगा। और आप इसे सुबह के नाश्ते में या फिर शाम के हल्के फुल्के नाश्ते में भी इसे बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, साथ में बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक छोटा सा बाउल ले रही हूँ और उसमें मैं तीन से चार बड़े चम्मच सूजी ऐड कर दे रही हूँ और साथ में हम नमक डाल देंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार डालना है और इसमें हम आधे गाजर को ग्रेट करके डालेंगे। साथ में आधे प्याज को भी मैंने बारीक कट कर लिया है, इसे डाल देंगे। थोड़े से मसाले यहाँ डालेंगे। तो यहाँ पे हम वन फोर्थ चम्मच धनिया पाउडर और वन फोर्थ चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को मैंने कूट कर डाला है, इससे फ्लेवर और टेस्ट अच्छा आएगा। थोड़ी सी धनिया पत्ती मैंने डाल दी है और यहाँ पे एक हम अंडा डालेंगे फोड़कर। तो एक अंडा हमने डाल दिया है और अच्छे से इसे मिला लेंगे एक बार। इस नाश्ते में अंडे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा मैंने मिक्स कर दिया है और अब मैंने यहाँ पे दो चम्मच पानी डाल दिया है। ज़रूरत लगे तो मैं थोड़ा और डालूँगी। तो मैंने यहाँ पे और एक चम्मच पानी डालकर देखिए इस तरह से ठीक बैटर तैयार कर लिया है। और ये सूजी है तो इसे अभी थोड़ा सा हम दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे ताकि सूजी फूले। तो यहाँ पे हमने लिया है चार ब्रेड स्लाइस। ये ब्राउन ब्रेड है, आप व्हाइट ब्रेड भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक ब्रेड स्लाइस लेंगे और इस तरह से हम कोने कोने में इस तरह से कट कर लेंगे ट्रायंगल में, देखिए इस तरह से। और एक दो ब्रेड मैं इसी तरह से कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से ब्रेड कट कर लिए हैं और अब तक बैटर भी तैयार हो चुका है। इसे एक बार मिक्स कर लेंगे, सूजी अच्छे से फूल चुका है। और अब एक ब्रेड का पीस लेंगे और इस तरह से इस मिश्रण को इसके ऊपर रखेंगे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके हम फैला देंगे। इस प्रोसेस को हम दोनों साइड करेंगे। पहले एक तरफ़ लगा लेंगे, उसके बाद हम पलट लेंगे और फिर दोनों साइड से हम अच्छे से इस तरह से लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने ब्रेड को लगा लिया है। इसी तरह से हम सारे ब्रेड में लगाएँगे। तो एक बार में सारा हम इस तरह से अंडे का घोल लगा के नहीं रखेंगे, एक एक लगाते जाएँगे और पैन में रखते जाएँगे। तो यहाँ पे मैंने पैन गरम करने रख दिया है। आप चाहे तो इसे बटर में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे ऑयल डाल रही हूँ। तो ऑयल मैंने डाल दिया है गरम करके। और यहाँ पे हम एक एक नाश्ते को इस तरह से डाल देंगे। तो देखिए, इसे हम लो फ्लेम में सिकने देंगे। जब एक तरफ़ से ये सिक जाए, अच्छे से कलर आ जाए तो इसे हम पलट देंगे। और इसमें मैंने सूजी मिक्स किया है तो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो उलट पलट हमने कर लिया है और देखिए कितना प्यारा इसका कलर आया है और कितना प्यारा इसे देखने में लग रहा है। तो चलिए इसे प्लेट में रख लेते हैं और देखा आपने कितना फटाफट से बन के तैयार हो जा रहा है। इसी तरह से हम सारे ब्रेड के नाश्ते को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो चुका है। बिल्कुल 10 मिनट में ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। नाश्ते में बनाइए, बच्चों के टिफ़िन में भी दीजिए, सभी को पसंद आएगा। और हल्का फुल्का नाश्ता है, हैवी भी नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।